Hello everyone, this is Sudhir and welcome to our YouTube channel. Today we discuss next topic. जो टॉपिक है हमारा वो है ग्रोइंग Middle Class. जो Middle Class है इसके बारे में डिस्कस है वो करेंगे और बाद और साथ डिस्कस करेंगे इसके एनविसेज एंड एंड प्रिविलेजेस। ये जो टॉपिक है इसके बारे में डिस्कस है वो करेंगे और आपको नोट्स के रूप में आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो आशा करता हूँ कि जो पिछली जो क्लासेस हैं वो आपने आसानी से देख ली होंगी। यदि आपको डाउट है तो आप मुझे बता सकते हो लाइव चैट के दौरान, मैं आपको समझाने की कोशिश है वो दोबारा उसको भी करूँगा। पिछली जो क्लास थी उसके अंदर हमने क्या देखा था, हमने जो देखा था वो वहाँ की सोसाइटी के बाद हमने वहाँ के जो लोगों का जो जीवन है वो कैसे यापन करते हैं उन चीज़ों के बारे में डिस्कस है वो किया था। चलिए स्टार्ट करते हैं बेटा। बात करते हैं कि ये जो किसान थे in past, in the past में जो किसान थे, जो वर्कर्स थे, ये पार्टिसिपेट करते थे कहाँ पे, रिवॉल्ट्स में। जो विद्रोह होते थे उनमें ये पार्टिसिपेट है वो करते थे। किसके अगेंस्ट होते थे वो, इंक्रीजिंग the tax, tax के विरुद्ध में जो भी विद्रोह होते थे या जो भी रिवॉल्ट्स होते थे उसमें ये क्या करते थे, पार्टिसिपेट करते थे। एंड फूड सिक्योरिटी, मतलब जो भोजन की जो कमी होती थी, जो सरकार के खिलाफ जाने के लिए जो भी मूवमेंट जो चलाने होते थे वो सारे के सारे में जो किसान और जो वर्कर्स हैं वो बड़ी संख्या में जो पार्टिसिपेट है वो करते हैं। मतलब पर उनके पास क्या था, उनके पास इतने संसाधन नहीं थे या जो साधन है वो नहीं थे, और न ही उनके पास कोई प्रोग्राम्स था कि वो चेंज कर सके, ठीक है ना, कि वो चेंज कर सके कि एक चेंजमेंट है वो ला सके सोशल एंड इकोनॉमिक्स ऑर्डर में। उनके पास कोई भी किसी प्रकार का कोई साधन नहीं था जिसके कारण वो क्या कर सके, ऑर्डर मतलब सोशल और इकोनॉमिक्स में जो इकोनॉमिक्स जो ऑर्डर है उनके अंदर किसी प्रकार का कोई चेंज है वो ला सके। कहने का मतलब ये है मेरा कि वो ज़्यादा डेवलप नहीं थे, एजुकेटेड भी नहीं थे, तो जो चेंज है वो कैसे लाएँगे, ये चीज़ें हैं वो आपको बता रखी हैं। आगे क्या बताया गया है, इनकी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो ली किसने, ये जो उठाई वो थर्ड क्लास, जो थर्ड स्टेट के जो लोग थे, खासकर वो लोग जो समृद्ध थे, उन लोगों ने इसका, इसकी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो उठाई, जिनके पास क्या थे, अपने एजुकेशन थी और न्यू आइडिया थे। थर्ड स्टेट के उन लोगों ने इन लोगों की रिस्पॉन्सिबिलिटी उठाई कि जो ये हो रहा है वो गलत हो रहा है। तो कौन लोग थे वो इस स्टेट के जो समृद्ध थे, जिनके पास एजुकेशन थी और न्यू आइडिया थे, उन लोगों ने क्या किया, एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो उठाई। पर एटीन सेंचुरी में, अठारहवीं जो शताब्दी है उसमें एक नया सोशल, न्यू सोशल ग्रुप है वो निकल के सामने आया, जिसको नाम दिया गया Middle Class. क्या नाम दिया गया, Middle Class.
और ये जो Middle Class है इसको जो अर्निंग जो होती थी वो ज़्यादातर क्या होती थी, जो सी ट्रेड है, समुद्री व्यापार है, उससे होती थी। और मैन्युफैक्चरिंग ऑफ गुड, ठीक है ना, विनिर्माण से, जो विनिर्माण से है वो होती थी, जैसे वुलन एंड सिल्क टेक्सटाइल, इनसे क्या होती थी, इन, इनको क्या करते थे, ये एक्सपोर्ट करते थे, दूसरे देशों में भेजते थे, या bought by the riches society, या जो रिचर जो सोसाइटी थे, जो अमीर जो सोसाइटी थी, वो इनके जो सामान थे उनको खरीदते थे और इनसे क्या होता था, इनको इनकम है वो प्राप्त होती थी बेटा। ये बताया गया है इसमें यहाँ तक काफ़ी इजी वे में। देखिए हिस्ट्री पढ़ने का सिर्फ और सिर्फ एक ही तरीका है कि आप उसको क्या करो, एक स्टोरी के रूप में समझने की कोशिश करेंगे तो आपको काफ़ी इजी रहेगा। आगे मैं बात करूं तो देखिए इसके अलावा भी मर्चेंट्स थे, मैन्युफैक्चर थे, ये जो थर्ड स्टेट में ये क्या थे, और इन थर्ड स्टेट में लॉयर्स थे, एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिशियल थे, ये इंक्लूड थे। ये सारे के सारे क्या थे, ये एक एजुकेटेड थे, ठीक है ना। All of these were are educated, ये सारे के सारे क्या थे, पढ़े लिखे थे और ये बिलीव करते थे। ये किस चीज़ में बिलीव करते थे, वो, वो इस चीज़ में बिलीव करते थे, बिलीव करते थे या विश्वास करते थे कि जो सोसाइटी है, ठीक है ना, किसी भी ग्रुप को believe that no group in society should be special right by the birth, birth से, जन्म से उनको किसी प्रकार का कोई स्पेशल राइट्स है वो नहीं देना चाहिए, सभी लोग इक्वल हैं। जो जन्म है वो भगवान देता है और इसमें क्या होता है कि सभी लोग इक्वल हैं, कोई छोटा कोई बड़ा कुछ नहीं है। तो कहने का मतलब ये है, ये जो एजुकेटेड जो लोग थे थर्ड स्टेट के, इनका कहना था कि जो बर्थ से जो अधिकार, जो राइट्स, जो स्पेशल जो राइट्स आपको दे रखे हैं ये गलत है, ये इनके अगेंस्ट थे। ये मानते थे कि जो सोशल, जो पर्सन की जो सोशल जो पोजीशन है ना, वो उस किस पे डिपेंडेंट हो, उसकी योग्यता पे डिपेंडेंट हो, उसकी मेरिट्स पे डिपेंडेंट होनी चाहिए। ये नहीं कि आपने क्लर्जी के घर पे जन्म लिया है तो आपको, आप चाहे कितने भी बुरे काम करो पर आप पे कुछ नहीं होगा, पर आप कितने ही अच्छे क्यों ना हो पर आपने तो थर्ड स्टेट में आपको जो है जन्म हुआ है, बर्थ हुआ है, तो आपको जो टैक्सेज हैं वो पे करने पड़ेंगे। ऐसा नहीं होना चाहिए। तो उसका जो सोशल जो पोजीशन है वो किस पे डिपेंडेंट हो, उसकी योग्यता पे डिपेंडेंट हो। और these idea for the society, कुछ जो अलग-अलग जो विचारधाराएं हैं वो निकल के आई सोसाइटी के सामने, जैसे फ्रीडम की, सभी लोग हैं वो स्वतंत्र होने चाहिए, किसी प्रकार के से ये नहीं कि जो फ्रीडम है वो कुछ एक लोगों को ही मिले। इक्वल लॉ, इसे इक्वल लॉ भी है वो निकल के आया, और अपॉर्चुनिटी है वो सबके लिए समान होनी चाहिए। इस प्रकार के जो कुछ फिलोसफर थे, जो अच्छी विचारधारा वाले जो लोग थे, जैसे जॉन लॉक हो गया और जीन रूसो है, जीन जोकब रूसो, ये जो फिलोसफर थे इन्होंने इन्हीं चीज़ों पर जोर है वो दिया ताकि जो सोसाइटी है वो डेवलपमेंट है वो कर सके और ख़ासकर जो तीसरा जो स्टेट है वो अपने आप को प्रूफ कर सके कि वो बेटर है। या मैं कहूँ कि और चीज़ें मैं आपको बताऊँ, जैसे थर्ड जो स्टेट है वो उसका काफ़ी ज़्यादा एक्सप्लॉयटेशन है वो हो रहा था, शोषण हो रहा था। उस शोषण से बचाने के लिए ऐसा है वो किया जाना अनिवार्य है। तो ये सारी जो चीज़ें हैं वो आपको बताई गई हैं। और इनकी दो ट्रीटीज़ थी गवर्नमेंट की कि इन्होंने इन्होंने कहा कि हमें खंडन करना चाहिए उन सिद्धांतों का जो राजा ने इनको क्या है वो दे रखे हैं। इनको क्या करना चाहिए? Absolutely right of the monarchy, इनको क्या करना चाहिए? इनको एंड करना चाहिए। क्यों? क्योंकि ये जो राजा ने जो इनको जो राइट्स है, स्पेशल जो राइट्स हैं वो दे रखे हैं, तो इनको क्या करना चाहिए? समाप्त करना चाहिए। ये जो सिद्धांत है इनको क्या करना चाहिए? समाप्त कर देना चाहिए। सभी व्यक्ति क्या है? इक्वल है, कोई छोटा कोई बड़ा कोई अमीर कोई गरीब कुछ नहीं है, सभी लोग क्या है? समान हैं। आगे क्या है कि जो रूसो हैं वो क्या बताते हैं, वो एक आइडिया देते हैं, ठीक है ना, कि फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट की जो गवर्नमेंट है वो कैसी होनी चाहिए, बेस्ड ऑन सोशल कि उसके बीच में क्या होना चाहिए। मतलब जो गवर्नमेंट, रूसो क्या कहते हैं कि रूसो कहते हैं कि जो गवर्नमेंट है वो कैसी होनी चाहिए, वो एक अपना आइडिया देते हैं। आइडिया में क्या कहते हैं कि जो लोग हैं, जो पीपल्स हैं, जो जनता है वो और their representative जो नेता हैं, उनके बीच में क्या होना चाहिए, एक सोशल कॉन्ट्रैक्ट है वो होना चाहिए। कहने का मतलब है सोशल कॉन्ट्रैक्ट है वो होना चाहिए, टाइम टू टाइम है वो एक दूसरे की बातें समझे और जो लीडर है वो क्या करे, उन जो पीपल्स हैं उनकी समस्याएँ हैं उनको सॉर्ट आउट है वो करें। ये नहीं है कि केवल और केवल वहाँ की अपनी ऐशो आराम की जो ज़िंदगी है उसी को जिए, ऐसा नहीं होना चाहिए। वो क्या करें, अपने साथ साथ अपने देश के साथ साथ जो गरीब जो लोग हैं उनकी भी जो डेवलपमेंट है उसमें एक अहम भूमिका है वो निभाएं। फिर एक ये बुक है in the spirit of law, याद रखना ये पूछ सकता है एनटीएससी में, इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है। मोंटेस्क्यू किसके द्वारा लिखी गई थी? मोंटेस्क्यू द्वारा। और मोंटेस्क्यू ने इसमें क्या कहा था? मोंटेस्क्यू ने कहा था, इसने एडवाइस दी थी कि जो डिवीजन ऑफ जो पावर है ना वो किस किस के बीच में होनी चाहिए, गवर्नमेंट जो गवर्नमेंट है ना उसके जो तीन अंग हैं उनके बीच में है वो होनी चाहिए, जैसे लेजिस्लेटिव, एग्जीक्यूटिव और जुडिशरी, इन तीनों के बीच में इक्वली जो पावर है वो डिवाइड होनी चाहिए। ये नहीं कि किसी को ज़्यादा दे दी किसी को कम दे दी, ऐसा नहीं होना चाहिए। जो पावर का जो डिवीजन है वो क्या होना चाहिए, सिमिलर होना चाहिए। जब आप क्लास टेंथ में पढ़ोगे तो फेडरलिज्म भी एक टॉपिक आएगा, पावर शेयरिंग भी आएगा, तो उसमें इन चीज़ों पे डिस्कस है वो किया जाएगा अलग से।
इनमें क्या होना चाहिए, इनमें एक बैलेंस है वो बनाए रखना, ठीक है ना। इनमें एक बैलेंस है वो बनाए रहेगा तो जो गवर्नमेंट है वो काफ़ी अच्छी करेगी और देश में जो समृद्धि है वो आएगी या जो देश में जो डेवलपमेंट है वो होगी बेटा। और जो गवर्नमेंट का ये जो मॉडल है, जो मॉन्टेस्क्यू ने जो मॉडल दिया, इसको अप्लाई किया गया कहाँ पे, यूएसए में, जहाँ जो थर्टीन जो कॉलोनीज हैं वो इंडिपेंडेंट हुई थी, किससे, ब्रिटेन से। वहाँ पे इस प्रकार का जो मॉडल है इसको अपनाया गया। कौन सा मॉडल, ये तीनों जो लेजिस्लेटिव है, एग्जीक्यूटिव है और जो जुडिशरी है, इस मॉडल को कहाँ अपनाया गया, थर्टीन जो कॉलोनीज थी उसमें अपनाया गया। कि थर्टीन कॉलोनी कौन किसकी है, ये यूएसए की है। और ये जो आइडिया थे, ये जो फिलोसफर थे, इनके जो आइडिया थे बेटा, इनको मोस्टली जो डिस्कस है वो किया जाता था कहाँ पे, सैलून में, कॉफ़ी हाउसेज में, और इनको काफ़ी ज़्यादा फैलाया जाता था कहाँ, किसमें, बुक में, बुक में लिखा जाता था और जो न्यूज़पेपर है उसमें भी इनको प्रिंट आउट है वो किया जाता था। जैसे मोंटेस्क्यू के हुए, रूसो के हुए, जॉन लॉक के, इनके जो आइडियाज़ थे बेटा, इनके जो आइडियाज़ थे इनको क्या है फैलाया जाता था और डिस्कस है वो भी किया जाता था सैलून में, कॉफ़ी, कॉफ़ी हाउसेज में, ताकि जो लोग हैं वो क्या हों, ज़्यादा से ज़्यादा इन चीज़ों को पढ़ें इन, और ये जो स्पेशल जो राइट्स, जो विशेष अधिकार हैं या जो स्पेशल जो राइट्स हैं इनके अगेंस्ट हों। ये क्या है, काफ़ी ज़ोर से है इनको पढ़ा जाता था ताकि कुछ जो अनपढ़ जो लोग हैं, ठीक है ना, जो रीड नहीं कर सकते और राइट नहीं कर सकते, उन लोगों को आसानी से समझ आ जाए। पर जो लुई सिक्सटीन है, लुई सिक्सटीन ने एक प्लान किया ताकि वो क्या कर सके, फर्दर जो टैक्सीज हैं उनको इंक्रीज़ कर सके, जो फर्दर जो टैक्सीज हैं उनको इंक्रीज़ कर सके और जो थर्ड स्टेट है उस पर क्या हो, दबाव बनाया जा सके। क्योंकि अब देखिए, अब जो विद्रोह है वो कौन कर रहा था, रिवोल्ट कौन कर रहा था, थर्ड स्टेट कर रहा था। तो थर्ड स्टेट को कम करने के लिए, मतलब उनके जो रिवॉल्यूशन है उनको कम करने के लिए या जो रिवोल्ट है उसको कम करने के लिए लुई सिक्सटीन ने फिर से फर्दर जो टैक्सीज हैं उनको इंक्रीज़ करना स्टार्ट कर दिया बेटा। और जब उनके जो, जो टैक्सीज थे उनको इंक्रीज़ करना स्टार्ट किया तो जो थर्ड स्टेट के जो लोग हैं वो क्या हो गए, एंग्री हो गए, गुस्सा हो गए काफ़ी ज़्यादा, और वो विद्रोह में आ गए, प्रोटेस्ट करने लग गए। किसके खिलाफ, जो विशेष जो अधिकार जो दे रखे हैं उनके खिलाफ वो विद्रोह करना उन्होंने स्टार्ट है वो कर दिया बेटा। राजा ने क्या किया, टैक्सेस बढ़ाए, और किस पे बढ़े टैक्सेस आपको पता है, वो थर्ड स्टेट पे बढ़े। और जैसे ही थर्ड स्टेट पे बढ़े तो लोग गुस्सा हुए और राजा के खिलाफ, या फिर राजा के खिलाफ तो प्रोटेस्ट किया, और साथ के साथ उन्होंने क्या किया, जिनको स्पेशल जो राइट्स है वो मिले हुए थे, जैसे स्टेट वन और स्टेट टू, क्लर्जी और जो नोबल हैं उनके खिलाफ उन्होंने ये अगेंस्ट हो गए। तो आशा करता हूँ कि आपको ये जो टॉपिक है वो क्लियर हुआ होगा और यहाँ से आप नोट्स है वो बना सकते हैं और काफ़ी इजी टॉपिक था। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। जब तक के लिए thank you and thank you very much.